रूपा जी क्या कहें? संस्कृती हमारा देश कुछ और कहता है, कानूनी आजादी कुछ और कहती है, और जो नतीजे हैं वो हमारे सामने लगातार हैं, ऐसा लगता है जैसे के हम टेलीविजन में कोई धारावाहिक देख रहो हूँ, एक तरीकी की वारदाते लगातार दर पै कुछ कर जाता है, कौन जिम्मेदार है? देखे, बड़ा सम्वेदन शील मुद्दा है, और बिल्कुल आपकी इसी बात को थोड़ा आगे बढ़ा दू, यह ना केवल बेटियों या जो भटके हुए युवा है, जिनके हाथों से यह मर्डर हो जाते हैं, मैं हो जाते हैं, इसलिए इस वक्त प्रियुक्त कर रहे हूं उस आरोपित के लिए, यह बिल्कुल सही आपने कहा, देखे, संस्कारवान होना और संस्कारवान दिखना दो अलग विशर है, हमें संस्कारवान, अब यहां इस्तिती यह लग रही है, यह लड़का घर की बताई, शादी को एक उसके माबाप का उस पर प्रिशर था, वो इसी कश्म कश्म था, कि माबाप की माने या उस लड़की की माने जिसके साथ हो पान साल से रह रह रहा था, तो यह पूरी तरह से अपने माता-पिता के अंकुष में तो थाई नहीं, क्योंकि माता-पिता के बताई शादी, आप अप्टर आल देखें, मैं बहुत स्पष्ट रूप से कह दू, बहुत स्पष्ट रूप से कह दू, यहां से सुनने वाली हर अपनी बेटी के लिए, हर भारत की बेटी के लिए कि आज कितनी भी हमने तरक्की की हो इस्त्री देह मात्र है उसकिसी दूसरे की नजर में बहुत पढ़ने लगी हमने अपनी बेटियों को पढ़ने बहुत दूर बेजा मैं उन्हीं यह बताना चाहती हूं कि आप जिस दिन उनकी दिखाई दृष्टी से वो आपको देह भी लेकिन उनके पीछे यह बेडिया होता है हर दृष्टी में दोनों वृतियां होती है एक व्रत्ती हावी होती है तो वह व्रत्ती चुपी होए होती है आप जिस दिन अपने आपको देह रोप में प्रस्तुत कर देंगी आप उस दिन से बहुत खत्रे में आ जाएंगे आप मित्र बन के रहिए, सहयोगी बन के रहिए, बहुत वैलविशर बन के रहिए, उसके साथ पूरी मित्ता से रहिए, आप सुरक्षित रहेंगे, जिस दिन आपने बहुत नजदीक्या बढ़ा ले, भाई मैं कहते हूँ, आप बच्चियां बाहर पढ़ने लगे हैं, पहले बच्ची हॉस्टल में रह रही है, वो लिविन में रह रही थी, तो ये लड़का किसी माबाप के दबाओं में शादी नहीं कर रहा था, इसने बाकाइदा उस लड़की का शोशण पूरा पर्याप्त कर लिया था, मैं ये चहना चाहती हूँ, अब उसका मन भर चुका था, अब वो दूसरी पारी खेलने के विराक में था,